हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं हाजिर हूं आपके सामने एक बार फिर एक नए और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं कि जो मार्च की जो सैलरी है वो लगभग प्रोसेस हो चुकी है और उसके अंदर आपको क्या क्या डिटेल्स चेक करनी है ताकि एक बिल के अंदर आपके कोई ऑब्जेक्शन नहीं आ पाए। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि मेरे जो दो ग्रुप है उनके बिल एलोकेट हो चुके हैं। इनके अंदर आपको क्या क्या डिटेल चेक करनी है और किस तरीके से करनी है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। यहाँ पर आपको जाना है बिल प्रोसेसिंग में, सैलरी प्रिपरेशन और सैलरी बिल कंफर्मेशन। यहाँ पर आपके जो भी बिल बन जाएंगे उनकी डिटेल आपको यहाँ पर शो होगी। उनकी एक जिप फाइल डाउनलोड होगी जब भी आप डाउनलोड साइन रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो रिपोर्ट है वो डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ पर मैं इसको ओपन करूँगा तो यहाँ पर आपका इनर, आउटर और शेड्यूल यानी कि तीनों रिपोर्ट आपकी यहाँ पर शो हो जाएगी। इनके अंदर आपको चेक क्या करना है, आपके पास जितने भी कर्मचारी है उन सभी की आपको सबसे पहले तो एस आई की कटौती चेक कर लेनी है कि वो स्लैब के अकॉर्डिंग हो रही है। स्लैब को चेक करने के लिए आप S I P F portal के ऊपर एस I slab लिखेंगे गूगल में तो आपके सामने एस I P F की स्लैब दिखाई देगी। यहाँ पर जो रेट है इसके अकॉर्डिंग आपको कटौती करनी है। जिस भी कर्मचारी ने फर्दर डिक्लेरेशन किया है या फर्स्ट डिक्लेरेशन किया है उनकी कटौती ऐड हो जानी चाहिए। यदि नहीं हुई है, गलती से आप भूलवश भूल गए हैं कटौती करना, तो आप इस बिल को डिलीट कर दें और उसके बाद उस ग्रुप के पे डिटेल यहाँ पर एम्प्लॉय पे डिटेल्स के अंदर जाकर आप वो कटौती ऐड कर सकते हैं। पचपन और पचपन साल के अधिक कर्मचारियों की आपको एस I details के अंदर कोई भी चेंज नहीं करना है। यदि आप भूलवश डिलीट कर देते हैं तो वो आपकी कोष कार्यालय से ही अपडेट हो पाएगी। दूसरी चीज़ आपको चेक करनी है कि आपने जो लास्ट मंथ के अंदर, हो सकता है आपने जो ग्रॉस इनकम टैक्स है यानी कि वो जितना बचा हुआ था वो सारा एक ही मंथ में काट दिया है, उसको आपको अकॉर्डिंगली चेंज कर लेना है। इनकम टैक्स आप चेक कर लें कि आपने जो लास्ट मंथ एक साथ काटा था वो ही नहीं रह गया हो। आपको कर्मचारी की जो सैलरी है उसके अकॉर्डिंग मंथ वाइज जो डिडक्शन करते हैं उसके अकॉर्डिंग इनकम टैक्स चेंज कर देना है। उसके अलावा आपको चेक कर लेना है आर जी एच एस की कटौती। सभी कर्मचारियों के आर जी एच एस की कटौती है वो स्लेब के अकॉर्डिंग हो रही हो, किसी की कम हो तो उसको आपको सही कर देना है। जिन कर्मचारियों की साइन रिपोर्ट के अंदर अभी जीरो आ रहा है और कर्मचारियों की डिटेल्स नहीं शो रही, वो एक दो दिन वेट कर लें या बिल को आप डिलीट कर लें। जिनका बिल अभी प्रोसेस नहीं हो रहा है वो आप वो रिपोर्ट्स के अंदर जाएं, सैलरी रिपोर्ट्स के अंदर जाएं और यहाँ पर मिसमैच एम्प्लॉय रिपोर्ट और डेजिग्नेशन मिसमैच एम्प्लॉय रिपोर्ट को चेक कर लें। इनके अंदर यदि आपकी कोई डिटेल्स शो नहीं हो रही है तो आपका बिल जनरेट हो जाएगा या फिर आप उसको अदर बिल रिक्वेस्ट लगा सकते हैं। एक दो दिन वेट कर ले, नहीं होते हैं तो आपको अदर सैलरी रिक्वेस्ट लगा देनी। तो अभी आपके पास टाइम है, उससे पहले आप ये सारी डिटेल्स चेक कर लें। यदि किसी बिल में गलत हो गया तो उस बिल को आप रिजेक्ट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। इसी तरीके के अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you very much.